दोस्तों, tv industry की क्वीन माने जाने वाली ekta kapoor को आज हर कोई जानता है। इन्होंने इनके सुपरनैचुरल शो के द्वारा कई टीवी अभिनेत्रियों की लाइफ बदली है, जिसमें से एक बड़ा नाम है Mouni Roy, जिन्होंने ekta kapoor के serial nagin में आने के बाद लोकप्रियता हासिल की थी। वैसे तो tv industry में कई ऐसी अभिनेत्रियां हैं जिन्हें ekta kapoor के कारण tv industry में पहचान मिली, मगर tv industry में कई ऐसी भी अभिनेत्रियां हैं जिन्होंने ekta kapoor से पंगा लेकर अपनी सफलता की सीढ़ी को खुद ही तोड़ दिया। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं ये अभिनेत्रियां कौन हैं। फर्स्ट नंबर पे है Hina Khan. वैसे तो Hina Khan की गिनती टीवी की सफल अभिनेत्रियों में होती है, मगर ekta kapoor के सुपरनैचुरल serial nagin और nagin 3 में लीड किरदार निभाने के ऑफर को ठुकरा कर Hina Khan ने ekta kapoor से पंगा ले लिया, जिसके चलते आज वह Mouni Roy और सुरभि ज्योति जितनी फेमस नहीं है। Second number पे है Abika Gaur. Abika Gaur को भी आप सभी अच्छी तरह से जानते होंगे। इन्होंने बेहद कम उम्र से ही tv industry में अभिनय करना शुरू कर दिया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Abika Gaur को भी ekta kapoor ने सीरियल कसौटी जिंदगी 2 में प्रेरणा का रोल ऑफर किया था, मगर उन्होंने इस रोल को मना करके ekta kapoor से पंगा ले लिया, जिसके चलते आज उनके पास कोई भी प्रोजेक्ट नहीं है। थर्ड नंबर पे है हेली शाह। हेली शाह टीवी के फेमस शो स्वरागनी में नजर आई थी, जिससे उन्हें खूब लोकप्रियता मिली थी, मगर आज उनके पास कोई भी प्रोजेक्ट नहीं है। लेकिन ekta kapoor ने उन्हें सीरियल डायन में आने का मौका दिया था, लेकिन हेली ने इस किरदार को करने से मना कर दिया था और साथ ही ekta kapoor से पंगा भी ले लिया था, जिसके चलते आज वो अपने घर पे हैं। फोर्थ नंबर पे है क्रिस्टल डिसूजा। टीवी की क्यूट एक्ट्रेस क्रिस्टल डिसूजा को भी serial nagin और nagin 3 में काम करने का मौका मिला था, मगर इन्होंने इस मौके को गवा दिया और आज उनके पास कोई भी खास या बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है। फिफ्थ नंबर पे है सनाया ईरानी। हमारी इस लिस्ट में सनाया ईरानी भी शामिल है, जिन्होंने ekta kapoor के सुपरनैचुरल शो nagin और nagin 3 में काम करने से मना कर दिया था, जिसके चलते आज उनके पास कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है और वो अपने घर पे हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है ekta kapoor के प्रोजेक्ट को मना करके इन अभिनेत्रियों ने सही किया? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही और भी ऐसी वीडियोस के लिए हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।